तो चलो अब अब ना इस लिस्ट वाले सेक्शन के बाद में ना मैं आपको ना ब्लॉक और inline एलिमेंट्स जो होते हैं उसके बारे में बताता हूँ कि वो क्या होता है, ठीक है। ये बहुत यूज़फुल होता है, ये जो हम चैप्टर करने जा रहे हैं ब्लॉक और inline एलिमेंट। तो एक फटाफट से नई फाइल बना लेते हैं, ठीक है, और इसको मैं नाम दे देता हूँ, ये हमारा सेवनटीन्थ है, है ना, सेवनटीन चैप्टर है, तो इसको मैं नाम दे देता हूँ block, B L O C K, block inline element, ठीक है, ऐसे दे देता हूँ डॉट एच टी एम एल, ठीक है। और फटाक से अपनी बॉयलर प्लेट ले आते हैं और यहाँ पर भी टाइटल चेंज कर देते हैं, टाइटल कर देते हैं H T M L block and inline elements, ऐसे कर देते हैं, ठीक है। देखो किसी भी जो HTML होता है ना, हर HTML की एक डिफ़ॉल्ट डिस्प्ले की वैल्यू होती है, लेकिन ये डिपेंड करता है कि वो जो एलिमेंट है वो किस टाइप का है, ठीक है। तो देखो बेसिकली दो टाइप की डिस्प्ले वैल्यू जो सबसे ज़्यादा कॉमन होती है उसे कहते हैं ब्लॉक और inline, ठीक है। तो मैं एक हेडिंग बना देता हूँ और इस पे लिखता हूँ ब्लॉक, जो पहला एलिमेंट है, और दूसरा एलिमेंट है inline, ठीक है। तो सबसे पहले ना हम देखते हैं कि ये जो ब्लॉक लेवल का एलिमेंट होता है ना, ये क्या होता है। देखो ब्लॉक लेवल का जो एलिमेंट है वो हमेशा एक नए लाइन से स्टार्ट होगा, ठीक है। और जो ब्राउज़र होता है वो ऑटोमेटिकली कुछ स्पेस के बाद, मतलब एक सर्टन मार्जिन के बाद में उस एलिमेंट को डिस्प्ले कर देता है, किसी भी फर्स्ट एलिमेंट के बाद में, ठीक है। आपको क्लियर हो जाएगा मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। देखो दो टाइप के ब्लॉक एलिमेंट होते हैं, ठीक है। मैं यहाँ एक हेडिंग बनाता हूँ पहले फिर से, और यहाँ पे लिखता हूँ two type of block element, ठीक है, ब्लॉक एलिमेंट्स। जो पहला टाइप होता है ना हमारा, उसे हम कहते हैं, मैं इसको एक पैराग्राफ ले लेता हूँ, ठीक है, पैराग्राफ में लिखता हूँ। तो जो पहला टाइप का एलिमेंट होता है उसको हम कहते हैं पैराग्राफ एलिमेंट। जो हमने अभी तक ये जो पी पढ़ा है ना, ये पी, ये उसी ब्लॉक एलिमेंट के अंतर्गत आता है, ठीक है। और जो दूसरा एलिमेंट होता है उसको कहते हैं division, D I V I S I O N, okay, division element. Division element कैसे लिखा जाता है वो मैं आपको सिखाता हूँ, ठीक है। बेसिकली इसको ऐसे लिखते हैं, डी आई वी, ऐसे, ये आपने देखा होगा बहुत सारी एच टी एम एल फाइल पे, ठीक है, इस तरीके से। तो हम इसको डिस्कस करते हैं अब कि ये दोनों जो होते हैं, ये दोनों कैसे काम करते हैं, क्या होता है, ठीक है।
देखो जो P है मतलब जो पैराग्राफ है ये भी एक ब्लॉक लेवल एलिमेंट है, और जो div है ये भी एक ब्लॉक लेवल एलिमेंट है, लेकिन दोनों में अंतर क्या-क्या है। हमने जैसे P लिखा, अब इसमें मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले एक काम करते हैं ना, इन दोनों का अपन बॉर्डर ले लेते हैं, ठीक है। एक ऊपर में ना स्टाइल बना लेते हैं या इसी लाइन में करते हैं ताकि हमको दिक्कत ना जाए, आपको क्लियर हो जाएगा मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। एक बनाते हैं यहाँ पे डेमो, ऐसे लिखता हूँ। अब ये लिखने के बाद में मैं यहाँ पे एक पैराग्राफ लेता हूँ, ठीक है, और उस पैराग्राफ में मैं लिखता हूँ my name is Sharad Khare, just suppose, ठीक है। ये मैंने एक पैराग्राफ एलिमेंट लिया। अब मैं एक डिवीज़न लेता हूँ डी आई वी, ओके, और इस पे लिखता हूँ माय स्कूल इज मान लो के वी, ठीक है, केंद्रीय विद्यालय, जस्ट सपोज, ठीक है। अब मैं इसको सेव करता हूँ। अब देखते हैं कि ये कैसा दिख रहा है, क्या हो रहा है इस पर। हम्म, ये हमने अपनी 17 बना ली ब्लॉक एलिमेंट, ये देखो, ठीक है। ये तो हमने हेडिंग ले ली थी, इसको छोड़ देते हैं। ये देखो पैराग्राफ है और ये देखो माई स्कूल इज के वी, ठीक है। अब इसमें इन दोनों में बेसिकली अंतर क्या-क्या हो गया आपको देखो दिखाता हूँ। मैं अगर इस div में एक स्टाइल ले लेता हूँ और इस पे दे देता हूँ बॉर्डर, और बॉर्डर कर देता हूँ सॉलिड, और उसका कलर कर देता हूँ ब्लैक, ठीक है। इसको सेव करता हूँ तो ये देखो माई स्कूल इज के वी, ये यहाँ तक पूरा का पूरा डिवीज़न का एक सेगमेंट, एक सेक्शन बन गया, मतलब एक तरीका का ये एक सेक्शन है। लेकिन अगर मैं पी में करता हूँ, देखो अब आप सेम, ठीक है, स्टाइल बॉर्डर, इसको कर देते हैं सॉलिड, इसको भी कर देते हैं ब्लैक। अब मैं इसको सेव कर देता हूं तो अब आप देखो ये हो गया my name is Sharad Khare, ये पूरा एक सेक्शन हो गया और ये पूरा एक सेक्शन हो गया। अब इन दोनों में प्रॉब्लम क्या है कि अगर मैं कोई पैराग्राफ इसके बाद कोई नया पैराग्राफ लेके जोड़ता हूँ तो वो भले नीचे आ जाएगा, लेकिन वो एडजस्ट नहीं हो पाएगा ब्राउज़र के थ्रू। मतलब हो सकता है वो पैराग्राफ यहाँ पे आए, हो सकता है वो पैराग्राफ यहाँ पे आए, लेकिन ये जो डिवीज़न टैग होता है ना, इस ये हमेशा एक ब्राउज़र की पूरी एक रो ले लेता है। अब अगर मैं यहाँ पे कोई डिवीज़न देता हूँ ना तो वो नीचे ही आएगा, वो पैराग्राफ के जैसे उसकी कोई भी फंक्शनैलिटी नहीं लगेगी। लेकिन ये दोनों ब्लॉक एलिमेंट हैं, फ़ायदा ये है कि पैराग्राफ में हम बहुत सारी वर्किंग नहीं कर सकते जो कि एज़ कंपेयर टू डिवीज़न इसमें हम ज़्यादा कर सकते हैं। डिवीज़न के अंदर अब बहुत सारी फंक्शनैलिटी होती है और इसकी क्लासेस भी बहुत अच्छी अच्छी होती हैं, ठीक है। तो हम धीरे धीरे समझते हैं कि क्या होता है। पहले आपको बताता हूँ कि कितने टाइप के ब्लॉक एलिमेंट होते हैं, ठीक है, जहाँ तक मुझे याद है। तो मैं एक हेडिंग बनाता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ, इसको ले लेते हैं ना एच थ्री ताकि थोड़ा सा कम दिखे, ठीक है। मैं यहाँ लिखता हूँ टाइप्स ऑफ ब्लॉक एलिमेंट्स, ठीक है। और यहाँ पे क्या करें अपन, एक लिस्ट ले लें जो हमने लास्ट पे देखी थी, उसको कॉपी पेस्ट कर लें तो आपको और क्लियर हो जाएगा। ये हमने किया था ना लास्ट पे अनऑर्डर्ड लिस्ट, ऑर्डर्ड लिस्ट, ठीक है। तो हम OL पे ले लेते हैं, ठीक है, ये याद आ गया होगा आपको। हम एक ऑर्डर्ड लिस्ट ले लेते हैं OL, ठीक है, और इस OL पे एक काम करते हैं ना, इसको उठा के इसमें लिख देते हैं, ठीक है, और ये हेडिंग को मैं हटा देता हूँ, ठीक है। ये ले आता हूँ इसको नीचे, इसी को कॉपी पेस्ट कर लें क्या, इसी को कॉपी पेस्ट कर लें, नहीं चलो अपन रहने देते हैं वैसे ही, क्योंकि ना क्या होगा फिर, चलो ठीक है छोड़ो, इसको वैसे ही रहने देते हैं अपन। मैं आपको अलग से बता देता हूँ, एक लिंक हम ले लेते हैं और एल आई के अंदर मैं आपको बताता हूँ कि कितने टाइप के होते हैं। या एक काम करता हूँ ना, क्यों ज़बरदस्ती मैं इतना कर रहा हूँ, मैं सीधे आपको यहाँ पे लिखवा देता हूँ पी के अंदर, ठीक है। आ, सबसे पहला एलिमेंट जिसको हम बोलते हैं उसको हम कहते हैं एड्रेस, छोड़ो, A D D R E S S, ये पहला ब्लॉक एलिमेंट होता है, ठीक है। इसके अंदर हम कुछ नहीं लिख रहे अभी, मैं आपको डेमो के लिए दिखा रहा हूँ। दूसरा होता है आर्टिकल, ठीक है। तीसरा जो एलिमेंट होता है ना हमारा, वो होता है असाइड। मैं आपको ये सब बताते जा रहा हूँ, आप ये सब का डेमो एक बार कर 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 देखना, ठीक है। ब्लॉक कोड को आप जानते होंगे, ब्लॉक कोड की वर्किंग कैसे होती है, ठीक है। एक होता है हमारा कैनवास और एक होता है हमारा आई थिंक उसको डीडी बोलते हैं, हाँ ठीक है। एक होता है आपका डीआईवी जो मैंने बता दिया आपको, ठीक। और एक डेटा टेबल, ठीक है, ये भी होता है, और डेटा लिस्ट भी होता है, सॉरी ये भी हमारा एक एलिमेंट होता है। और एक एलिमेंट और होता है जो फील्ड के लिए यूज़ होता है, F I E L D, field set, ठीक है। ये वाला एलिमेंट एक होता है, मैं नीचे कर देता हूँ पहले। एक और एलिमेंट होता है फिगर, फिगर एलिमेंट होता है, ठीक है। फिगर एलिमेंट के साथ में एक एफ आई जी कैप्शन, ये भी होता है, ये भी एक एलिमेंट है। और फॉर्म होता है, फुटर होता है, फुटर बताता हूँ पहले, फुटर होता है, ठीक है। ये वेबसाइट के फुटर को डिफाइन करने के काम आता है। फॉर्म एलिमेंट होता है। ये जितने एलिमेंट्स हम बता रहा हूँ ना मैं आपको, ये सारे के सारे एलिमेंट्स जो हैं ये सब ब्लॉक एलिमेंट होते हैं। और जितनी भी हमारी हेडिंग होती है, पूरी हेडिंग मतलब एच वन से लेकर एच सिक्स तक, सॉरी, ये बाय डिफ़ॉल्ट जो होता है ना, ये भी ब्लॉक एलिमेंट के अंदर ही आता है। एच वन से लेकर एच सिक्स तक मैं ऐसे कर देता हूँ, H one to H six, आपको यहाँ पे क्लियर हो जाएगा पूरा, ठीक है। ये पूरा ब्लॉक एलिमेंट होता है। एक और होता है हेडर जो हम यूज़ करते हैं मेन हेड पे, ठीक है, मेन भी हमारा होता है। और एक HTML5 में नव बार होता है जिसके अंदर हम अपने मेनू को डिफाइन करते हैं, ठीक है। मैं इसके बारे में भी आपको बताऊंगा अभी आगे। मैं आपको सबको पहले याद करा रहा हूँ ताकि एटलीस्ट आप फैमिलियर हो जाओ और फिर हम आगे कर सकते हैं। एक होता है नो स्क्रिप्ट, ये भी एक एलिमेंट होता है। और ऑर्डर्ड लिस्ट भी एक एलिमेंट होता है, ओ एल, है ना, ये भी हमारा एक एलिमेंट है। और हमारा लिस्ट भी एक एलिमेंट है, ब्लॉक एलिमेंट, ठीक है। और पैराग्राफ भी हमारा ब्लॉक एलिमेंट है। एक एलिमेंट होता है प्री, इसके बारे में हमने बात नहीं करी थी, ये बी आर की जैसा यूज़ होता है, ब्रेक के जैसा, तो इसके बारे में भी हम बात कर लेंगे। लेकिन ब्रेक जो होता है ना वो inline है, वो ब्लॉक एलिमेंट नहीं है, इसका ध्यान रखिएगा। टेबल भी हमारा ब्लॉक एलिमेंट होता है, ठीक है। सेक्शन जो है, सेक्शन जो है ये ज़्यादातर अभी HTML5 में यूज़ होने लग गया है। एक तरह से div के जगह पे इसको रिप्लेस किया गया है सेक्शन को, ठीक है। एक होता है टी फुट, ये भी हमारा ब्लॉक एलिमेंट है। और यू एल है, यू एल तो है ही खैर, ठीक है, यू एल भी है <clears throat> अनऑर्डर्ड लिस्ट। और एक वीडियो एलिमेंट भी होता है, ठीक है। ये जो फॉर्मेट होता है, आ, इतने I think sufficient हैं, क्योंकि एक दो और हैं मुझको याद करना पड़ेगा तो <laughs> याद आ जाएगा। ये जब आप वेबसाइट्स कंटिन्यू बनाते जाओगे ना, कोई कोई वेबसाइट, तो आपको ये सब चीज़ें बाय डिफ़ॉल्ट याद रहेंगी, ठीक है। और तो मैं यहाँ इसको छोड़ देता हूँ। अब एक और बनाता हूँ, अब आपको समझाता हूँ कि आ, ये बेसिकली inline एलिमेंट क्या है, ठीक है। इसके बारे में हम बहुत डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक। ये जस्ट आपके डेमो के लिए था, आप इस पेज को देख के समझ जाना कि ये इतने एलिमेंट्स होते हैं इतने टाइप के।
अब मैं एक काम करता हूँ, फिर से एक हेडिंग लेता हूँ और इस हेडिंग पे लिखता हूँ inline एलिमेंट, ठीक है, inline elements ऐसे लिखता हूँ, ठीक है। और अब होता क्या है inline एलिमेंट, जैसे कि ब्लॉक एलिमेंट में आपने देखा ना, ये पूरा ब्लॉक है एक तरह का, है ना। लेकिन क्या होता है, अब मुझे यहाँ पे अगर कुछ डालना है, कोई इमेज या कुछ, तो या तो मुझे इस पैराग्राफ के अंदर कुछ करना पड़ेगा या फिर मुझे कॉलम दो अलग-अलग बनाने पड़ेंगे, ठीक है। तो लेकिन अगर मैं चाहता हूँ कि जितना इसका लेंथ है बस इतने में ही ये बॉर्डर आ जाए, क्योंकि अगर मैं इसको देखो बॉर्डर देता हूँ तो ये पूरा आखिरी तक हो रहा है, तो या तो मैं किसी स्टाइल शीट का यूज़ करूँ और जो इसकी डिस्प्ले प्रॉपर्टी है उसको मैं कम कर दूँ, inline कर दूँ, ठीक है, तो वो यहाँ तक शो होगा। लेकिन इसके अलावा अगर आप किसी पैराग्राफ पे काम कर रहे हो तो आप एक काम और कर सकते हो। वो क्या कर सकते हो, मैं जैसे यहाँ पे फिर से एक पैराग्राफ बनाता हूँ, तो पैराग्राफ की जगह अब आपको जैसे अगर मैं पी बनाता था ना यहाँ पे, अगर मैं पी लिखता हूँ यहाँ पे और लिखता हूँ कि फिर से वही लिखता हूँ my name is Sharad, just suppose, ठीक है, तो क्या होगा, फिर से सेम यही प्रॉब्लम होगी। ये देखो नीचे आ गया my name is Sharad, ठीक है। अब अगर मैं इसका फिर से बॉर्डर दे देता हूँ, ठीक है, इस स्टाइल पे जाके फिर से बॉर्डर दे देता हूँ, बॉर्डर को सॉलिड कर देता हूँ, बाय डिफ़ॉल्ट तो ब्लैक ही रहेगा वो, ये देखो, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि ये जगह जो है ना ये यहीं तक आए, तो मुझे ना पी की जगह पे, मुझे पी की जगह पे क्या यूज़ करना पड़ेगा, स्पैन यूज़ करना पड़ेगा, एस पी ए एन, ठीक है। <clears throat> स्पैन जब आप यूज़ करोगे, यहाँ पे फिर आप लिखो this is inline to to sorry tutorial, ठीक है। अब आप देखो ये कैसा दिख रहा है, मैं नीचे आ जाता हूँ, this is inline tutorial, ठीक, इसको ऊपर ले जाएं, रुको उसको बड़ा कर देता हूँ और मैं, okay, this is inline tutorial. अब आप देखो यार, एक काम करते हैं ना, इसको नीचे ले आते हैं बहुत, नहीं तो फिर ऐसे में तो यहाँ पे एक पॉइंट दे देता हूँ मैं बाय डिफ़ॉल्ट, तो ये ऑटोमेटिक ये ले लेगा, ठीक है। अब देखो आप, इसका मैं बॉर्डर अब देता हूँ ना, सॉरी स्टाइल, ठीक है, बॉर्डर सॉलिड, आप देख रहे हो बॉर्डर केवल यहाँ तक आया, जितनी इसकी लेंथ है उतने लेंथ में इसने बॉर्डर लिया। मतलब ये हमारा ब्लॉक एलिमेंट था जिसने पूरी की पूरी विड्थ ले ली एक पेज की, और ये हमारा inline एलिमेंट था स्पैन, जिसने केवल वर्ड के लेंथ की स्पेस ली। तो ये एक तरीका होता है inline एलिमेंट का, ठीक है। अब होता है कि कितने तरीके के inline एलिमेंट हैं उस पर भी बात कर लेते हैं। फिर एक एच थ्री ले लेता हूँ और इस पर लिखता हूँ टाइप्स ऑफ inline एलिमेंट, ठीक है। अब कितने तरीके के होते हैं, पहला हमारा जो लिंक वाला होता है ए, ठीक है, ये भी हमारा एक inline एलिमेंट है। दूसरा होता है ए बी बी आर, ठीक है, इसके बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे एब्रिविएशन पे, ठीक है। तीसरा होता है एक्रोम, ये ये सारे के सारे एक तरह के ना inline सेगमेंट है, हम सब पे आएंगे। जो बोल्ड होता है ये भी होता है, ठीक है, ब्लॉक एलिमेंट। और एक होता है आपका जिसको बोलते हैं बी डी ओ, ये दोनों भी होते हैं ना। मैं वीडियो मेन जो इसका फंक्शन है मैं आपको उसके बारे में बता रहा हूँ बस, ठीक है। एक होता है आपका बिग, और बी से क्या होता है, और बी से क्या होता है, ब्रेक भी है, ठीक है। और ब्रेक के साथ में बटन भी होता है हमारा, बटन के साथ में फिर एक उसको जो साइट देने के काम आता है, मतलब साइट, सी I T E, ये भी होता है हमारा एक एलिमेंट। मैं इतने सारे एलिमेंट के बारे में आप बता रहा हूँ, आप गूगल पे सर्च करोगे ना आपको मिलता जाएगा, बहुत मज़ा आएगा आपको ये सब सीखने में। एक होता है आपका कोड भी होता है, जब हम किसी कोड को डिस्प्ले करते हैं विदाउट एग्जीक्यूशन, ये भी एक होता है, है ना। और हमारा एम भी होता है, ये भी एक inline एलिमेंट है। और इमेज होता है, इनपुट होता है, हाँ ये भी होता है, इमेज है। और किसी इमेज के काम आता है, इनपुट कोई बटन को टेक्स्ट देने के काम आता है, ये भी होता है, ठीक है। और मैप भी हमारा होता है, मैप को भी यूज़ किया जाता है inline पे। inline का मतलब आप एक तरह से समझो कि जितना भी लेंथ है ना उतने लेंथ में ही वो जाएगा। जैसे देखो आप बाय एग्जांपल ले लो, बटन है, बटन थोड़ी पूरा बड़ा हो जाता है, वो बाय डिफ़ॉल्ट उसकी साइज़ जितनी है, जितना ये लिखा हुआ है उसका अंदर में उतना ही आएगा। इमेज की भी साइज़ जितनी होती है वो उतना ही आएगा, इनपुट टेक्स्ट भी आप जितना दोगे उतना ही आएगा। तो इस तरह से आप जज कर सकते हो। ये सारे ब्लॉक एलिमेंट हैं। वीडियो तो क्या है बाय डिफ़ॉल्ट आता है, यू एल बाय डिफ़ॉल्ट आएगा, H one axis by default आएंगे, है ना। मैं आपको पूरा क्लियर कर देता हूँ इसको। एक होता है आउटपुट, आउटपुट ले नहीं रहा है मेरे ख्याल से, वो उस फाइल पे है नहीं। क्यू भी होता है हमारा एक, और क्यू के साथ में सेलेक्ट प्रॉपर्टी ये जो होती है ये भी होती है, ठीक है। और स्पैन तो होता ही है खैर हमारा, ठीक है, ये भी मैंने जो आपको मैंने ऊपर अभी डेमो दिया, ठीक है। एक सब होता है जो हमने पिछले कुछ वीडियो में देखा था, ठीक है, सब सब जो मैंने आपको बताया था, आपको याद होगा ये। अगर आपने नहीं देखा है तो आप ऊपर जाके देख लेना एक बार। टाइम एलिमेंट भी होता है, ठीक है, कोई भी चीज़ का टाइम हम देते हैं ना उसका भी होता है, तो ये इसकी ऐसे होता है ये, ओके। इसमें कोई <laughs> क्लोजिंग टैग वगैरह इसमें नहीं होता है, ध्यान रखिएगा ना टाइम पे। टीटी भी हमारा होता है, इसमें भी कोई क्लोजिंग या ओपनिंग टैग नहीं होता है, ब्रेक के जैसे ये भी रहता है एक्चुअल में, ठीक है। और वार होता है, एक वार का भी यूज़ किया जाता है, उसी के जैसे टेक्स्ट एरिया का भी यूज़ किया जाता है जो हम फॉर्म पे यूज़ करते हैं, टेक्स्ट एरिया। ऐसे बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं। आप जैसे गूगल में जाएंगे और आप लिखेंगे ना कि मुझे inline एलिमेंट्स कितने टाइप के होते हैं वो चाहिए और ब्लॉक एलिमेंट कितने टाइप के होते हैं वो चाहिए, तो आपको तुरंत आ, मिल जाएगा, ठीक है। तो अब एक काम करते हैं ना, अब फटाफट से ना मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ, ठीक है। अब सबसे ऊपर दिखाता हूँ कि इसकी थोड़ी सी वर्किंग जो है वो कैसी होती है, ठीक है। हमने क्योंकि बहुत सारा पढ़ लिया, अब थोड़ा सा थ्योरी थ्योरी ख़त्म करके प्रैक्टिकल पे आते हैं। देखो सबसे पहले क्या करो, आम, एक एक कैसे ले लें, रुको मैं कुछ सोचता हूँ जिससे आपको अच्छे से दिखा सकूँ। ठीक है, एक ना एक एक फाइल बनाते हैं जिसमें ना अपन एलिमेंट के अंदर एलिमेंट देंगे, ठीक है। div क्योंकि हमारा यही काम करता है, तो मैं अगर यहाँ पे लिखता हूँ, देखो div, ठीक, तो मेरे पास इसका फॉर्मेट आ गया। अब मैं इसको नीचे ले आता हूँ सबसे पहले, और इसके अंदर ना मुझको जो लिखना है, मतलब अगर मैं अपना पैराग्राफ इसमें लिखना चाहता हूँ, हेडिंग लिखना चाहता हूँ, तो मैं इस div के अंदर लिखूँगा। क्यों लिखूँगा? क्योंकि ये जो ब्लॉक था, मैंने बताया था ना, ये ब्लॉक इसने यहाँ तक पूरा कंप्लीट किया है, तो अब इस ब्लॉक में ही मैं सब कुछ करूँगा, ताकि मैं इस ब्लॉक में अगर कुछ भी इम्प्लीमेंट करता हूँ स्टाइल, तो वो बाकी सबको अफेक्ट करेगी। आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ? मैं अगर इस div में कोई भी स्टाइल दूंगा और इसके अंदर अगर हेडिंग भी है, पैराग्राफ भी है, तो वो सब पे इफेक्ट आएगा उसका बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है। मैं आपको करके दिखाता हूँ मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। ये हमने पहले एक div segment ले लिया, मतलब एक तरह का ये सेक्शन है, एक तरीके का ये एक सेक्शन है पूरा, ओके। अब इस सेक्शन पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक हेडिंग दे देता हूँ एच टू, ठीक है, और हेडिंग पे लिख देता हूँ, मान लो tutorial जस्ट सपोज, ठीक है। और एक यहाँ पे दे देता हूँ पैराग्राफ, ठीक, और इस पैराग्राफ पे लिख देता हूँ ये, ये क्या है आप जानते हैं? लॉरम। ये जो लॉरम है ये कैसे आया? जैसे आपने बहुत सारी वेबसाइट पे देखा होगा बाय डिफ़ॉल्ट ऐसे लिख के आ जाता है ना। ये इसको मैं पहले वर्ल्ड वेब करता हूँ, रुको, ये देखो, ठीक है, इस तरह से ये लिख के आ गया। अब ये क्या है, आपने देखा होगा बहुत सारी वेबसाइट में इस तरह से लिखा होता है। ये बाय डिफ़ॉल्ट ना आ, किसी भी वेबसाइट पे टेक्स्ट देने का एक सिस्टम होता है, ठीक है। हम जैसे ही लॉरम लिखते हैं ना, ये ऑटोमेटिक ये यहाँ पे ले लेता है और हमको पैराग्राफ लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। केवल हमको जब चेक करना रहता है वेबसाइट बिल्डिंग पे जाके कि ये कैसा दिखेगा, तब हम इसका यूज़ कर सकते हैं, रेदर देन कुछ पैराग्राफ को यहाँ कॉपी पेस्ट करना या फिर लिखना, ठीक है। तो अब आप देखो, हेडिंग मैंने दी थी ट्यूटोरियल और पैराग्राफ मैंने दे दिया, ठीक है। अब अगर मैं इन दोनों का बॉर्डर लेता हूँ अलग अलग, तो ये इसी के जैसे दिखेगा, एक पैराग्राफ अलग और हेडिंग अलग। अब मैं इसको मैंने क्या किया है ना, एक पूरे div में ले लिया, मतलब ये पूरा एरिया आपका एक ब्लॉक एलिमेंट बन गया है। कैसे बन गया है उसको दिखाने के लिए मैं यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टी सेट करता हूँ, मतलब इसका जो स्टाइल है ना वो सेट करता हूँ। तो सबसे पहले इसका बैकग्राउंड कलर सेट करता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखा पाऊँ। तो बैकग्राउंड कलर मैं इसका सेट कर देता हूँ, मान लो ब्राउन सेट कर देता हूँ, ठीक है, इसका बैकग्राउंड कलर। और इसका जो कलर है, मतलब इसका इसका जो कलर है ना, मतलब टेक्स्ट का जो कलर, वो टेक्स्ट का कलर मैं कर देता हूँ वाइट, ताकि अच्छे से दिखे, ठीक है। और इसकी जो पैडिंग है, क्योंकि ये एकदम सटा हुआ है यहाँ पे, थोड़ा सा पैडिंग को ऊपर नीचे सही कर देते हैं। तो मैं इसकी पैडिंग जो है, पैडिंग इसकी कर देता हूँ ट्वेंटी पिक्सल कर दूँ, ट्वेंटी पिक्सल, ठीक है, ट्वेंटी पिक्सल बाय डिफ़ॉल्ट कर देते हैं, ठीक है। अब इसको सेव करता हूँ तो अब आप देखो ऊपर नीचे साइड साइड ट्वेंटी पिक्सल हो गई। अब ये देख रहे हो आप, ब्लॉक एलिमेंट पूरा बन गया ना, ये div एक सेक्शन पूरा बन गया। तो मैंने क्या बोला था कि मैं इस div के अंदर जो भी स्टाइलिंग करूँगा वो बाकी पे इफेक्ट आएगा। तो अब आप देखो मैंने div पे स्टाइल कौन सा किया, इसका बैकग्राउंड कलर मैंने चेंज कर दिया तो ये सब पे इफेक्ट आया इसका। दूसरा मैंने इसका कलर चेंज किया तो अब इसके अंदर div element के अंदर क्या क्या है, हमारा हेडिंग भी है, हमारा पैराग्राफ भी है, तो देखो उसका कलर भी चेंज हो गया।
ठीक है, मैंने पैडिंग भी दे दी तो पैडिंग भी सेट हो गई उसी हिसाब से। एक तरीके से समझ लो ये एक सेक्शन है। अब आप इस सेक्शन के अंदर में इमेज भी दे सकते हो, जितने भी एलिमेंट्स आप जानते हो अभी तक, अभी तक जो जो आपने पढ़ा है ना, उस इवन टेबल से लेकर लिस्ट से लेकर सब कुछ आप इसके अंदर div सेगमेंट में दे सकते हो, और जो भी स्टाइलिंग आप करोगे वो बाकी जगह पे एग्जीक्यूट होगी। ठीक है, अब अगर पर्टिकुलरली आप चाहते हो कि इसका कलर चेंज करूं तो आप जाके हेडिंग पे जाके यहाँ पे inline पे स्टाइल, स्टाइल जो inline स्टाइलिंग मैंने सिखाई है ना, उस स्टाइलिंग पे जाके आप पर्टिकुलर चेंज कर लेना, या फिर ऊपर इंटरनल पे या फिर एक्सटर्नल पे। आप यहाँ करोगे तो सीखोगे, फिर यहाँ से उसको कॉपी पेस्ट करके एक्सटर्नल पे ले आना जब आप अच्छे से सीख जाओगे। ठीक है, ये काम करता है हमारा div। तो होप आपको आ, ये समझ में आया होगा पूरा ब्लॉक एलिमेंट और inline एलिमेंट। ठीक है, मैंने दो मेजर लिया, मैंने दो तीन चीज़ों को, क्योंकि div आपको सीखना बहुत ज़रूरी है। div हर जगह पे काम आता है सेक्शन बनाने के, क्योंकि आप हर वेबसाइट पे ऐसा देखते हो, तो आपको आगे div बहुत काम आने वाला है। आप इसको ज़रूर सीखिएगा, इसके अंदर कितनी स्टाइलिंग होती है, बहुत सारी स्टाइलिंग है, आप इसको ज़रूर सीखिए। ठीक है, तो इस सेक्शन पे इतना ही। मैं अब चलता हूँ अपने नेक्स्ट सेक्शन की तरफ। ओके, इसको सेव कर देते हैं। ठीक है, ओके।